Hi everyone, welcome to Standard Biology. So आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे that how you can deal with stress during exam preparation. आप किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहे हो तो उस टाइम पे आपको थोड़ी टेंशन होती ही है। अब वो टेंशन अलग-अलग टाइप से हो सकती है, आपको फेलियर का डर होता है कई बार, तो वो सब चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो पहली चीज़ जो हर एस्पिरेंट के दिमाग में होती है, ठीक है, फेलियर का डर कि पता नहीं अब की बार हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। तो जब भी आपके दिमाग में ये चीज़ आती है तो अपनी प्रिपरेशन को और ज़्यादा स्ट्रोंग आपको बनाना है, ठीक है। आपको वो सारे चांसेस जो हैं वो डिक्रीज कर देने हैं जो कि आपके फेलियर को बढ़ाएँ, ठीक है। आपको क्या करना है, अपनी प्रिपरेशन को और भी ज़्यादा स्ट्रांग बनाना है। कैसे? आप बार-बार रिवाइज कीजिए, बार-बार प्रैक्टिस कीजिए, अपने आप ही कॉन्फिडेंस आएगा। अपनी मिस्टेक्स को एनालाइज कीजिए, कहाँ पे आप मिस्टेक्स कर रहे हो उनको रिपीट मत कीजिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ों का आपको ध्यान रखना होगा अगर आप इस बार सक्सेस चाहते हो तो। सेकंड चीज़ है प्रॉब्लम्स। कई बार आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आ जाती है because of whatever reason, ठीक है। कोई फैमिली रिलेटेड इश्यूज हो जाते हैं, कई बार आपको, अ, अपनी फैमिली को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए आपको जॉब करना पड़ता है, तो उसकी वजह से क्या होता है कि आप अपनी स्टडी को कम टाइम दे पाते हो। तो ये भी, ये भी जो है मतलब, अ, ये स्ट्रेस का कारण हो सकता है आपके लिए कि आप कम टाइम दे पा रहे हो, कहीं आप कर ना पाओ अब की बार। तो आपको ही करना है, इसीलिए आपको कहीं ना कहीं से टाइम निकालना होगा। चाहे आप अपनी, अ, नींद कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए, वो आपको देखना है, हम अपना एंटरटेनमेंट कॉम्प्रोमाइज़ कीजिए। अगर आपको कुछ अचीव करना है तो आपको कुछ ना कुछ कॉम्प्रोमाइज़ तो करना पड़ेगा, सेक्रीफाइसेस तो करने ही पड़ेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूरी है, आपको अपनी तैयारी को अच्छे से करना है। अगर आपको दो तीन घंटे भी पूरे दिन में मिलते हैं तो आपको क्या करना है, उन दो तीन घंटे में, अ, अच्छे से पढ़ाई करनी है। जो भी कंसेप्ट आपने तैयार किया वो ऐसा होना चाहिए कि उसको बार-बार, अ, उस कंसेप्ट को गेन करने की ज़रूरत ना पड़े। रिवीजन की तो ज़रूरत ऑब्वियस है पड़ेगी, लेकिन बार-बार उसको उसी लेवल से नहीं पढ़ना पड़े। तो, अ, ये चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है कि आप जितना पढ़ रहे हो वो उसकी क्वालिटी अच्छी हो, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूरी है। अब अपनी सिचुएशंस को कंप्लेन करना बंद कीजिए, ब्लेम करना बंद कीजिए कि आपकी सिचुएशंस ऐसी हैं इसीलिए आप उस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि आपको कोचिंग नहीं मिल पाई, क्योंकि आपके घर में ऐसी सिचुएशंस हैं इसीलिए आप, अ, जो है नहीं कर पाए इस बार। तो ये सब चीज़ें अगर आप कर रहे हैं तो बंद कीजिए इन चीज़ों को ब्लेम करना, क्योंकि कहीं ना कहीं आप बहाने बना रहे हैं। आपको भी पता है कि आप बहाने बना रहे हैं, आप कर सकते थे मेहनत, तो ये चीज़ें आपको ही करनी है, जो ज़्यादा पढ़ेगा, ज़्यादा मेहनत करेगा, वही अचीव कर पाएगा, ठीक है? उसके अलावा आपको जो है, अपने आप को प्रिपरेशन के टाइम पे पॉजिटिव रखना है और पेशेंस रखनी है, ठीक है? पॉजिटिव आपको रखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है? पॉजिटिविटी और कॉन्फिडेंस जो है जैसे जैसे आपकी तैयारी आगे बढ़ेगी जैसे जैसे आप पीवाईक्यूज करोगे तो आप, आपके सही होंगे तब आपको कॉन्फिडेंस आएगा, पॉजिटिविटी भी आएगी। लेकिन अगर आप तैयारी अगर नहीं करोगे तो नेगेटिविटी ही आएगी कि नहीं कर पाएँगे यार, कैसे होगा, उसका तीन चार साल से नहीं हो रहा, तेरा कैसे होगा। तो ये सब चीज़ें जो है दिमाग में चलती रहेगी और पेशेंस बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी वीडियोस आपको ऐसी मिल जाएँगी, एक महीने में नेट क्लियर कीजिए, एक महीने में नेट क्रैक कीजिए, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। आपको टाइम देना होता है, एक साल तो आराम से ही लग जाता है आपको। अगर आप एक इनिशियल लेवल से तैयारी कर रहे हो तो एक साल आराम से लग जाता है, तो एक महीने में नहीं होने वाला, ये तो मैं आपको अभी क्लियर कर देती हूँ। तो पेशेंस बहुत ज़रूरी है, टाइम के साथ ही होगा। जब आप सारे कॉन्सेप्ट गेन कर लेंगे, अच्छे से रिवाइज कर लेंगे, अच्छे से आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, तभी आप में कॉन्फिडेंस भी आएगा और जो है चीज़ें भी सही होंगी, ठीक है। तो पेशेंस बहुत ज़रूरी है। अच्छा, सोशल मीडिया से चिपके नहीं रहना है। आई I mean mean, अगर आप यूज टू हो गए हो रील्स वगैरह देखने से, तो आपको थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन रखना है। ज़्यादा नहीं कहूँगी, आपको पता होना चाहिए कि आपका टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। अगर आपने पाँच मिनट सोचा है तो पाँच मिनट ही दे रहे हो आप उसको, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा उसमें लगे नहीं रहना है सोशल मीडिया पे कि आप बातें करे ही जा रहे हो, सुबह बैठे थे और शाम तक जो है उठे तब तक आप सोशल मीडिया, ये व्हाट्सएप वगैरह ये सब ही यूज़ कर रहे हो, तो ये सब नहीं होना चाहिए। वो आप टाइम फिक्स कर लीजिए पूरे दिन में, जैसे शाम को आपने ओपन करके देख लिए अपने सोशल साइट्स वगैरह, जैसे सात बजे, सात से साढ़े सात में यूज़ करूँगा, तो इस तरीके से आपको बैलेंस बना के रखना है, ठीक है। अच्छा, अपने आप को ब्रेक्स भी दीजिए, वीक्स में या फिर मंथ में या फिर दिन में अपना प्लान रखिए कि तीन घंटे मैं सुबह की शिफ्ट पे पढ़ूँगा और तीन घंटे शाम वाली में पढ़ूँगा। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, ब्रेक्स देना है अपने आप को। उसके अलावा वीक में भी कुछ ब्रेक दीजिए आप अपने आप को, जैसे संडे अपना ऑफ रख लीजिए कि संडे के मैं जो है ये छः दिन तो अच्छे से पढ़ूँगा, लेकिन संडे को मैं अपने आप को ब्रेक दूँ, ब्रेक दूँगा या फिर उसमें मैं मूवीज़ देखूँगा। तो it's all up to you. अपने आप को ब्रेक भी देना है, एंटरटेनमेंट भी करना है। ऐसा नहीं है कि आप बिल्कुल ही पढ़ाई के साथ ही चिपके पड़े हो, लेकिन अगर ये है कि एक महीने में आपका एग्ज़ाम है तो उस टाइम पे थोड़ा उस चीज़ को कम कर दीजिए, ठीक है। क्योंकि जर्नी लंबी होती है और आप अब इनिशियल फेज में हो तो जो है थोड़ा बहुत ब्रेक देना बनता है, लेकिन एंड में ऐसा ना हो कि आप एंटरटेनमेंट ही किए जा रहे हो। तो सारी चीज़ें बैलेंस में लेके चलनी है, ठीक है? जहाँ बैलेंस बिगड़ा वहीं रिजल्ट भी बिगड़ जाएगा, ठीक है? Thank you so much for watching this video and अपने आप को बोलिए आई कैन डू इट. कभी कभी जैसे रिलेटिव्स भी टॉन्ट कर देते होंगे कि उसका नहीं हो पाया तीन चार साल से, तेरा कैसे होगा, वो तो इतनी इंटेलिजेंट थी, उसने तो टॉप किया था, तुम्हारा कैसे हो पाएगा, तुमने तो कभी टॉप भी नहीं किया। So just say yourself that I can do it, कि मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, ठीक है। जो करते हैं, जिनका कोई भी competitive exam निकलता है, वो आप जैसे ही इंसान होते हैं, वो अच्छे से तैयारी करते हैं, बस फ़र्क इतना है, ठीक है। आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ और कमेंट में बता सकते हैं मुझे कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। उसके अलावा सब्सक्राइब भी कर सकते हैं मेरा चैनल, क्योंकि इसी चैनल पे मैं CSIR NET से रिलेटेड वीडियोस भी डालती रहती हूँ।